माननिय महानगर संग चालक जी संग के अधिकारी गणा आत्मी या स्वयम सेवक बंदू सज्जन वृंद माता भगी नी एक विशिष्ट परिस्थिती में आधुनिक तक्नीकी का उप्योग करके परदे पर ये अमारी भेट हो रही है कोरोना की महामारी से सारी दुनिया जूज रही है और उस बीमारी के साथ लड़ाई का एक अनिवारिया अंग है घर में बंद रहना सारे कामधाम बंद करके बैठे रहना घर में बंद रहकर जितना हो सकता है उतना करना तो हमारी संग के कई स्वयनशकों को लगता होगा कि हमारी शाकाय अभी मैदान पर लगना बंद है कार्या करम बंद है संग शिक्षा वर्ग प्रारंब हुए होते वो बंद है तो हमारा काम बंद है लेकिन हम अपने अपने घर में बंद है, लॉक्डाउन कहते हैं, उसमें है तो भी जीवन तो चल रहा है ऐसे संगह का कारी भी चली रहा है, नित्य के कारेकरम बंद है, दूसरे कारेकरमों ने उनकी जग़ लिये है यह संग्ण के लिए भी और हम सब के जीवन के लिए भी सकते हैं क्योंकि कि जीवन मनुष्य का इसकी कल्पना क्या है तो सारी दुनिया मानती है और संगर में हम लोग मानते कि हम स्वयम अच्छे बने और अपने अच्छाई का उप्योग करके जग को अच्छा बनाएं दुनिया को अच्छा बनाएं स्वयम अच्छा है और दुनिया के लिए कुछ नहीं कहता उसको भी लोग अच्छा नहीं करते हैं और दुनिया के लिए गलती से कुछ अच्छा कर भी लिया लेकिन स्वयम के जीवन में अच्छा ही का कोई आउश्ण नहीं उसको भी दुनिया अच्छे नहीं कहते जीवन के या संगकार्य के एक ही सिख्के के ये दो पहलू है अपनी परंपरा में ऐसा कहते हैं एकांत में आत्मसाधना और लोकांत में परोपकार यही जीवन का सुरूप है यही संगकार्य का सुरूप है तो अपने स्वयम सेवक रोज प्रार्थना कर रहे हैं मैदान पर एकतर आकर नहीं कर रहे हैं अपने परिवार के साथ घर में कर रहे हैं लेकिन प्रार्थना करने का उनका समय निष्टित है उनके परिवार में, उसमय प्रार्थना हो रही, अनेक प्रतिद्द स्वयंचेयों का प्रतिद्द्यात को रोसमरण करते होंगे, नित्य शाखा के कारेक्रमों में अभी इतना ही करना संभव है उतना चल रहा है बाकी कारेक्रम दूसरा बदल गया है वो सेवा का कारेक्रम है प्रचंड प्रमाण में जो सेवा चल रही उसको सब लोग देख रहे हैं और सारा समाज हमको प्रोच्छान भी दे रहा है परन तो हमको ध्यान में रखना चाहिए कि ऐसा नहीं मालना चाहिए यही अपना कार्या है कार्यकरम अपना कार्या नहीं है स्वयम अच्छा बनना और दुनिया को अपने प्रयास से अच्छा बनाना यह अपना कार्या है चीन देश में भारत से एक भिखू गए तथागत के दम्म का प्रचार करने के लिए कुछ वर्षे वहां काम करने के बाद उनको ऐसा लगा कि तथागत का एक चरित्र लखा जाए चीनी भाषा में वहां के जन्रता की लाप के लिए तो लिखकर तो तयार हो गया लेकिन उससों चापना है तो वहां उनके जो संपर कते उन सब लोगों से वो मिले उनसे धनी कठा किया बताया तथागत का चरित्र उससे चापेंगे और सारा धनी कठा होने के बाद चापने के लिए चाप खाने में वो हस्त लिपीद देना कल देनी है तो आज रात में एक बड़ा भूचा ला गया और बहुत से देहाद बहुत से शहर तहसनास हो गए तुरंत सेवाकारे में सब लोग लग गया है तो पुस्तक के लिए जो धन लाया था उसका स्वाभावी कुपयोग लोगों की राहत के लिए हो गया वो धन समाप तो हो गया इसलिए सारा और रहत कार्य पूरा होने के बाद फिर से भिक्को ने सबको बताया कि धन तो दिया था आप लोगों ने लेकिन वह ऐसे काम में हो गया खर्च तो और एक बार धन संकल फिर से वह ऐसा किया फिर जब चाप खाने में जाना था उसके पहले के उस दिन एक बड़ी बाढ़ा गई फिर से रहत कारी करना पड़ा सारा संकल इद्धन उसमें व्याय हो गया फिर जाकर लोगों को समझाया लोग भी समझ गये तीसरी बार धन संकल हुआ इस बार को यापत्ति नहीं हस्तलीपी छापकाने में गई मुद्रित होकर किताब तयार हुई किताब का धुमधाम से प्रकाशन हुआ लोगों ने और उस किताब को बड़े श्रद्धा पुरुवक खरीदा और पढ़ने के लिए अपने घर में जब लोगों ने उसको खोला तो पहले पन्ने पर लिख तथागत के चीनी भाषा में चरित्र की तीसरी आवरुत्ति है यह नहीं लिखिज चरित्र एक करीत्र째 शुरूप है है कosphazioni दुनिया की दुख्च मुक्ती उसको आचरण में उसके पहले दो बार लाके दिखाया गया तो वह भी उस फुस्तक की आवरुत्ति है के ए एसे हम आज जो कर रहे हुँ वो भी कार्यक्रम बदल के संग काही कार्यक कर रहे अभावनाय से उसको करना को स्वाभाविक किलो संग tá के लोगों के लिए नहीं सभी के लिए कुछ बाते परश्ट्टों हो जाती एक तो हम यह सेवा क्यूं गर nossa उसकी प्रेणहा हमारी स्वार्थ की नहीं है अपने अहंकार की तुर्टी या अपनी कीरती प्रसिद्धी के लिए यह नहीं करना है कि जो लोग सवयोगी बनना चाहते उनको जानकारी हो इसलिए कुछ प्रसिद्ध करना पड़ता है अपने कार्य की रचना में हम सब को सविस्तार वृत्त ठीक ठीक पता चले इसलिए उसको प्रकाशित करना पड़ता है लोगों को प्रेणा मिले इसलिए भी ऐसे कार्य में आने वाले अनुभों का लेखन प्रकाशन करना पड़ता है परन्तों अपना डंका बजारी के लिए हम यह काम नहीं कर रहे हैं हम काम कर रहे हैं यह अपना समाज है अपना देश है इसलिए इस स्वार्थ भय मजबूरी प्रतिक्रिया यह अहंकार इन सब बातों से रहित आत्मिय वृत्ती का परिपाक है यह सेवा और इसलिए इस सेवा में हम लोगों को निरंतर लगना है निरहंकार वृत्ती से लगना है श्रिय दूसरों को देना है और अभी यह जो विशिश का आपत्ति है उसमें जो सेवा करनी है उसमें लोगों का प्रबोधन भी करना पड़ता है कई बाते बतानी पड़ती है तो बताने का परिणाम तभी होता है जब हम उसका पालन करते हैं और इसलिए कोरोना की महामारी के समय में अपने स्वास्थ को सुरक्षित रखने के जो जो नियम विहित है और हम लोगों को बताने वाले हुँ सबका पालन पहले अपने को करना करते हुए भी आमको काम करना एं घर के बाहर निकलना पड़ेगा लेकिन नियम बना है कि उसके लिए अंवती चाहिए लॉक्ड़ोन है तो अनुमती पूरवख ही काम करना प्युक्त behavior प्यू चोटी चोटी बातों में भी सहज रहकर स्वयम उसके पालन का उदारन बनकर हमको लोगों को बताना है और हम यह कर सकते हैं महाबारी नहीं है उसने कहर मचाया है लेकिन उससे डर जाने की अबस्षकता नहीं है डरने से काम नहीं होता डरने से संकट का बल ज्यादा बढ़ता है अपना संतुलन कायम रखके मन में भैका लवलेश न रखते हुए ठंडे दिमाग से कौन से उपाई करने है कैसे करने पड़ेंगे क्या क्या करना पड़ेगा इसकी योजना बना कर हम काम करते हैं तो वो काम येशस भी होता है आट्म विश्वास युक्त ऐसा अपना सुन योजित प्रयास करना है भया से रहित होकर और सातत्य पुरुवक प्रयास करना है क्योंकि ये बीमारी नहीं है इसमें निश्चित क्या-क्या हो सकता है इसके अनुमान लगते जैसे इसे अनुमुवाता है वैसे ही पता चल रहा है और इसलिए अब ये कितना चलेगा पता नहीं जल्दी से जल्दी समाप तो ये पूरा प्रयास हम करेंगे लेकिन जितने दिन उतने दिन पीडित लोगों को रहात देने के और ये बीमारी नव फैले उसके प्रयास जारी रखने पड़ेंगे बीच में ही छोड़ दिया तो यसस भी नहीं होंगे एक आदमी सब तरफ से कंगाल हो गया निराश हो गया उसको ऐसा लगा हम आत्मत्या करेंगे लेकिन कुछ उसके जैद में पैसा था कुछ दिन जीने का सामान उसके पास था तो उसको ऐसा लगा कि पहले इसको खर्चा कर देते हैं और बिल्कुल ही कफल लग होकर मर जाएंगे इसलिए वो बड़े शहर में गया कि वहाँ पर जुवा खेलेंगे और यह सारा धन उड़ा देंगे फिर मर जाएंगे लेकिन वहाँ जाने के बाद उसको पता चला कि उस गाओं के पास उस शहर के पास एक बहुत लंबी चौड़ी जमीन थी जिसमें मैंगनीज मिलेगा ऐसा लगता था इसलिए दो तीन माइनिंग कमपनीज ने वहाँ आकर खुदाई की 500 फिट नीचे गए लेकिन मैंगनीज मिला नहीं निराश हो गए इसलिए उसका लिलाव वो करने वाले थे तो उसको लगा कि ये भी एक जुआ है चलो जाके बोली बोलेंगे अब इतना तो धन नहीं था उसके जैब में कि इतनी बड़ी जमीन खरीजी कर सके लेकिन वो 200 फिट की जमीन नहीं थी 500 फिट का लंबा चौड़ा गहरा गड़ा बना था उसको कौन खरीजेगा उस निलाव में कोई आया ही नहीं यही अकेला पहुचा इसलिए इसके जैब में जितने पैसे थे उतने में उसकी जमीन हो गई अब जो मजदूर वहां काम कर रहे थे उनको उस दिन की मजदूरी कंपणी ने दे दी थी तो उन्होंने आके पूछा क्या करें काम अभी बंद करें कि पाच बज़े तक करें और बाद में छोड़े तो उसने का आपने प ख़दानों का मालिक बाद में एक रेलवे कंपणी का मालिक ऐसा सब कुछ बन गया फिर से उसका जीवन बन गया उसने लेख लिखा हो मैंने पढ़ा रिडोस डाइजस्ट में आया था कहानी अमरीका की है लेकिन उसका शीरशक था डिफरेंस बिट्विन दिस अक्सेस और तीन फिट और खोदने का दम इसने दिखाया तो इसको वैबो मिल गया इसलिए ऐसा सातत्य अपने प्रयासों में चलना चाहिए उबना नहीं चाहिए ठकना नहीं चाहिए करते रहना चाहिए सब के लिए करना है इसमें कोई भेद नहीं है जो जो इसके पीडित है वो हमारे अपने है भारत ने तो जिन दवाईयों के और निर्याट पर बंदी लगाई थी दुनिया के लिए उसको हटा कर थोड़ा बहुत अपने तरफ लुक्सान लेकर भी दवा कंगेंगे उसको देंगे है कि यह हमारा स्वभाव है कि हम मनुष्रों में भेद नहीं करते और ऐसे प्रसंगों में तो बिल्कुल नहीं है कि सब अपने हैं जो-जो पी-डित जिसकी जिसके आपशक्ता है उन सब की सेवा जितने अपनी शक्ति है उतनी सेवा करने हैं और यह सेवा करते समय को इस परदा तो है नहीं अपनी किर्थी फराने के लिए दुनिया भर में काम नहीं कर रहें इसलिए जो इसकाम में लगे उन सब को साथ लेकर उन सब के साथ रहकर काम करना है कि सामूहिक्ता से काम करना है कि इस प्रकार से हम सेवा करेंगे लोगों को जो बताना है वह बताएंगे लोगों से यो गर вами करेंगे आधार उसका होगा अपनत्व की भावना सनेह प्रेह मौ अपने व्यवार में दिखना चाहिए काम अच्छा होना चाहिए सेवा का काम है उपकार तो है नहीं हम अपने लोगों का काम कर रहे हैं इसलिए उत्तम होना चाहिए प्रेम से होना चाहिए हनुमान जी के कारे के बारे में ऐसा वालमी की रामायन में कहा गया है देवों ने उनकी स्तुति की एक प्रसंग पर तब चार उनके विशिष्टों का उल्लेक किया दृती दृती मती और दाक्ष यहने दक्ष था सावधानी कि सावधानी आवस्चक है हम काम करेंगे लेकिन हम काम करते रहें इसलिए काम करते करते हम भीमार नहीं हो जाएं इसलिए आजकल आयुश मंत्रा लेकर द्वारा एक समर्थित काड़ा है उसको हमने रोज पीना चाहिए बाकी मास्क लगाना अंतर रखना यह सारी बाते हाथ दोना स्वच्छता रखना हम स्वयम चिंता करें कि हम काम करने लायक रहे कि अपनी मदद जिनको वास्तवित आवश्चकता उन तक पहुचे दूरत लोग भी रहते हैं दुनिया में वह हमारी मदद लेके चले न जाए इसलिए बहुत सावधानी पूर्वक सजकता से काम करना पड़ेगा कोई छूट न जाए जिसको आवश्चक है उन सबके पास मदद पहुचे ऐसा काम करना पड़ेगा बुद्धी ठीक रखनी पड़ेगी किसको किस बात की आवश्चक्ता है सामान्य सूचनाय सबके लिए दी जाती है लेकिन कुछ विशेश भी परिस्थितिया रहती है उसमें उस प्रकार की रहत मिले ऐसा प्रयत्न करना पड़ता है और इसलिए लीक में चलते हुए भी ली प्रशासन इतना लचिला होना पड़ता है कि अपने सेवा के दायरे में सेवा के लाभ लेने वालों में सब कि अवश्चक्ता जिनकों ऐसे लोग आ जाए और फिर दुरूष्टी की बात है हम यह सब बताएंगे यह सब करवाएंगे तो आदते भी लोगों के ठीक रहें आदते ठीक न रखने के कारण भी यह बीमारी आती है तो यह अनुभों लोग ले रहे हैं अब उनकी मनोभुमी का तैयार है तो हमने अच्छाई का प्रचार प्रसार भी लगे हाथ करते रहना चाहिए यह केवल कार्यकरम नहीं है इसमें से हम लोगों के जीवन को सुरक्षित कर रहे हैं और लोगों के जीवन को गड़ भी रहे हैं कि अपने पवित्र समाज का सुरक्षण और सरवांगिन उन्लती यह हमारी प्रतिद्ञा है और इसलिए उस दुर्ष्टी को ध्यान में रखकर हमको काम करना है और धैर यह रखना है इसा कितने दिन कितने दिन ऐसा करके नहीं होगा जब्र पूरानी होता दब तक करते रहना है सतत करना है एसा करते रहना और एसा करते रहते समय यह जैसे गुण है अनुमान जीक से वैसे विदुर नीती में एक बात बताईए दोशों को टालने के जिस पुरुष को अपना वैभव चाहिए अपना विजय चाहिए अपना प्रभाव चाहिए अपनी खुशाली चाहिए उसको छे दोशों का हनन करना पड़ता है उनको दूर करना पड़ता है वो कौन से है निद्रा तंद्रा भयक क्रोध आलस्यम दीर्गस उत्रता आलस्य और दीर्गस उत्रता काम की नहीं है तत्परता चाहिए जब उपस्थित होता है भारत का इस सारी बीमारी के दोर में काम बहुत अच्छा हो रहा है इसका पहला कारण है कि तत्परता पूर्वक सारी उपाई योजनाएं यहां के शासन प्रशासन ने लागू की और उतने ही तत्परता पूर्वक समाज के बहुत बड़े आउशन ने उसको अमल में लाया आलस्य नहीं किया दिख दीरगर सोत्रता नहीं दिख़ई इसको ध्रपरता अपनी कायम रखने चाहिए लिद्व्हकों करते करते धुन लग जाती है उसको तंद्रा कहते दुन लगना अच्छा है लेकिन तंद्रा अच्छी नहीं क्यूंकि उसमें विचार नश्ट्र होता है सोच समझ के सजग रहकर एक-एक कदम डालते हुए काम करना और भय और कुरोध को टालना लोगों को भय लगता है कि हमको क्वारंटाइन में डाल ले चुपने का प्रयास करते हैं लोगों को कुछ नियमें बान दिया तो लोगों की ऐसे भावना होती है कि हम पर कुछ प्रतिवंदर आ रहे हैं अब संगय ने अपने और मार्च में ही तैय करके जून अखिर तक सारे कारिक्रम बन कर दिया लेकिन किसी किसों को लग भी सकता है कि सरकार हमारे कारिक्रमों पर प्रतिबंद कर रहे हैं इस निमित और भड़काने वाले लोगों की कमी नहीं है उसके कारण कुरोध पैदा होता है कुरोध के कारण अविवेक होता है फिर अतिवादी कृत्यों होते हैं हम जानते हैं कि इसका लाब लेने वाली ताकत है और वो प्रयासरत है जिस प्रकार इस कोरोना के बीमारी का फैलाव अपने देश में हुआ है उसमें एक कार्ण यह भी है परंतु दो बाते डहन में रखनी चाहिए जैसे इन सब का पालन सकारात्मक भावसे करना इस पर क्रोध नहीं करना इससे डर नहीं मन में रखना वैसे अगर किसी ने भयवश या क्रोध वश कुछ उल्टा सिधा कर दिया तो उस सारे समूहों को ही एक माप में लपेट कर उससे दुरी बनाना यह भी ठीक नहीं सर्वत्र दोस रखने वाले लोग होते हैं सामान्य लोगों के मन में कुछ आ सकता है सामान्य लोगों ने सबने खबरदारी लेनी चाहिए कि यह अपने देश का विशह है देश हित का विशह है इसमें हमारी भूमी का सहयोक की ही होगी कभी भी विरोत की नहीं होगी मन में किन्तु परंतु है उसका लाव लेकर द्वेश करोत को भड़काने वाले लोग है उनके खेल चल रहे हैं स्वार्थ के कारण भारत तेरे टुकले होंगे ऐसे कुविचार रखने के कारण बहुत सारे लोग ऐसा प्रयास करते हैं राजनीती भी बीच में आ जाती है यह जिनको करना है जिनका चलता है उनको चलता रहे इससे बचना यह लोग अपना कुछ बिगाड न ले इतनी सावधानी और इतना बल सजग जागरुत रखना लेकिन हमारे मन में इसके कारण प्रतिक्रियावस कोई खुननस कोई दुश्मनी होनी नहीं चाहिए भारत का 130 करोड का समाज भारत माता का पुत्र है अपना बंदु है इस बात को ध्यान में रखना चाहिए भाया और क्रोड दोनों तरब से नहीं करना चाहिए और जो जो अपने अपने समुव के समझदार लोग है नेतृत्व करने वाले लोग है उन्होंने इससे अपने समुव को बचाना चाहिए और ऐसे भाया या क्रोडवश होने वाले क कुरत्यों में हम लोगं को नहीं रहना चाहिए यह अपनी अपना समाज को सिंखाना चाहिए ऐसा नहीं करते तो क्या होता है भारत के समाज को अधिशBon या दो सन्यासे ओगी अश्थ pry या मारेक कम हुई अब उसको लेगे बयान बाजियों करें चलती है उसको एक बाजियों रख दिया जाए परंतु यह कुर्ति होना चाहिए क्या कानून व्यवस्था को हाथ में लेना चाहिए क्या ऐसा जब होता है तो पुलिस ने क्या करना चाहिए यह सारी बात है सोचनी की बात है ऐसे संकट के घड़ी में और ऐसे मन में कुछ किन्तु परंतु रहते हैं रह सकते हैं अपेक्षित नहीं है स्वाबाविक है लेकिन उनके चपेट में न आके हम लोगों को सारे भेदकी स्वार्थकी प्रोर्तियों को अलग रखते हुए उनको उभरने न देते हुए देशित में सकारात्मक बनकर ही आगे बढ़ना चाहिए भया क्रोध यह जो दो दोश है उसको टालना चाहिए उन सन्यासियों की हत्या हुई पिट-पिट कर माला लगया निरुपद्रवी लोग थे किसी का कोई अप्रा दोना नहीं किया नहीं था धर्म का आचरन करने वाले धर्मका आचरन फैलाने वाले थे मानव पर उपकार करने वाले लोग थे उसका दुख्वाम सबके मन में है अठाइस तारीक को उनको श्रद्धान जली देने के लिए हिंदू धर्मा आचार्य स्वभा ने कुछ आवान भी किया है विशुवंदु परिशद ने जो कारेकम भी दिया है उसका हम सब लोग पालन करेंगे उनकी स्पूर्चि में अप सकता नहीं रहेगी लेकिन जो अस्ताव्यस्त हो गया उसको ठीक करने में समय लगेगा हमने देखा है कहीं कहीं ऐसा हुआ भी है कि थोड़े से बंदन शीतिल होने के पाद एकदम भीड़ हो गई फिर से उनको तितर वितर करना पड़ा यह अविवेक हो सकता है समाज में सा समय में दिशा देने वाले लोग होने पड़ते हैं अब विद्याले खुलेंगे तो फिजिकल डिस्टन्स मेंटें तो करना पड़े आने वाले समय में कई दिनों तक उसकी व्यवस्था कैसे होगी वह बताना भी पड़ेगा समाज के लोगों को इकठ ठाकि यह कैसे हो सकता सोचना पी पड़ेगा विद्याले में विद्याले के आसपास के परिसर में छोटी संख्या में क्लासेस लगा सकते हैं क्या करके विद्याले की शिक्षा शुरू भी होगी और यह डिस्टन्स मेंटें होगा बाजार वगरे शुरू होंगे लोकिन लोग इस अंतर को कायम र इसके लिए चिंता करनी की आवश्यक्ता है याने राहत पहुचाने का काम शायद कम हो सकता है परन्तु फिर से ये बिमारी न आये उतावली न हो इसके लिए समाज को दिशा देने का काम हमको करते रहना पड़ेगा ये सारे काम होने हैं तो समाज में एक सद्भाव सदाचार सहयोग का वातावरन बनना चाहिए समाज के सारे जनमान्य लोगों को इकठा करके उनके द्वारा ये बात करवानी होगी सम्वाद रखना पड़ेगा अनुशासन पालन के बारे में स्वयम का उधारन और उपदेश उन लोगों को रखना पड़ेगा उसके लिए उनके साथ भी बात करनी पड़ेगी लोगों की कि शमत प्रतिकार कि शमता बड़े कई आयूरीदिक योग है व्यायाम है तरह तरह के प्राणायाम है उपाये तो अपना स्वास्तमंतरा ले भी बता रहा है और जग जग के चिकित्सक भी बता रहे हैं उसका नित्य नियमित आचरण करने का एक कुटुमबों मे संसकार का वातावरण होना चाहिए शांत दिमाग से किसी भी भय याने पैनिक के चपेट में आते हुए जो करना है वो करता हुए ठीक से करना इस प्रकार का स्वभाव बनने के लिए कुटुम्ब में भी उस प्रकार के स्वभाव का संसकार होना चाहिए इसके हमको प्रयास करने पड़ेंगे और प्रयास में वही करम रहेगा हमको उधारन बनना पड़ेगा हमको समुपदेशन करना पड़ेगा हमको अपनी सेवा से सबको जोडना पड़ेगा और सबका सहयोग जुटाना पड़ेगा यह बीमारी पहली बार आई है इस प्रकार की सारे दुनिया में एक साथ शायद ही पिछले और कुछ शतकों की इतिहास में विश्वा पहली बार ऐसे संकट का सामना कर रहा है तो संकट तो है और हम लड़तो रहें लेकिन यह संकट कुछ रिका भी रहा है जैसे प्रदान मंत्री नहीं पिछले दिनों में कहा सरपंचों को कि यह संकट हमको स्वावलम्ब्रों की सीख दे रहा है तो कई ऐसी बाते भी आ रही क्योंकि यह संकट जाएगा जो अस्तावियस्त हो गया उसको यथावकाश हम ठिक कर लेंगे लेकिन इस संकट के अनुभाव में कुछ सत्य फिर एक बार उजागर होके हमारे सामनी जो स्पष्ट कड़े है उनसे पाठ लेकर बोध लेकर अपने जीवन की रचना को उसके अनुसार परिवर्तित करने का एक बड़ा काम एक तरह से राष्ट्र पुन्र निर्मान का जो काम चल रहा है उसका अगला चरण उसको परिणाम में लाना पड़ेगा अब बहुत से लोग शहरों से चले गए अपने अपने गाओं में सब के सब वापस आएंगे क्या जो गाओं में रहे जाएंगे उनको रोजगार की क्या व्यस्ता होगी जो वापस अपने काम पर आएंगे उन सब को काम देने की उद्योगों की या उनके मालिकों की स्थिती होगी क्या क्योंकि उनके भी सारे कारोबार ठप पड़े ऐसी अवस्था में इनका रोजबार गार भी कायम रहेвой और उस समय के सीमित साधनों में शब चल सके इसके लिए सबको कुछ ना कुछ छोड़ना पड़ेगा, उसके लिए मनकी तहीरी करनी पड़ेगी, समझदारी बरतनी पड़ेगी, उसका भी उपधैश करना पड़ेगा, उसको भी समझाना पड़ेगा और अगर श्वावलंबन ये इस आपत्ति का संदेश है तो श्वावलंबन में अपना स्वा क्या है उस्वा आधारित तंत्र का अवलंबन हमको करना पड़ेगा कम उर्जा खाने वाला रोजगार मुलक परियावरण को न विगाड़ने वाला ऐसा विचार हमारे ही पास है उसके आधार पर एक युगानुकूल रचना अपने अर्थनीती की अपने विकास नीती की अपने कांत्री की की हमको करनी पड़ेगी आधुनिक विज्ञान के आधार पर इसमें जो जो अध्यतन साहयक होता है वो लेते हुए परंपरा के आधार पर जो आज सुसंदर भी तहे इस संकट के कारण फिर से एक बार हमको याद आ रहा है उन दोनों को मिलाते हुए हमको एक नए के विकास के मॉडल का निर्मान करना पड़ेगा हमको करना पड़ेगा यहने कोन करेगा शासन को विचार करना पड़ेगा प्रशासन को विचार करना पड़ेगा लेकिन मात्र इन दोनों के करने सी नहीं होता समाज को भी इसमें कुछ करना पड़ता है समाज को स्वका उलंबन करना पड़ेगा यहां की बनी वस्तुए जहां तक संभव है उन्हीं का उप्योग करेंगे यहां जो बनता नहीं बिना उसके जीवन चलता है तो बिना उसके चलाएंगे जीवन के लिए आवश्चक है तो अपने शर्टों पर लेंगे कम से कम उप्योग में चलाएंगे ऐसी बहुत सी बाते अपने नित्य ववार में लानी पड़ेगी अपने अपने व्यक्तिगत और पारिवार के व्यवार में हम लोगों को स्वदेशी का आचरन करना पड़ेग स्वदेशी का आचरन करने के लिए स्वदेशी के उत्पादन उत्कृर्ष्टता के मामले में बिल्कुल उन्नीस नहों ऐसी गुणवत का उत्पन करनी पड़ेगी उद्योजक निर्माता कारीगर सभी को इसके बारे में सोचना पड़ेगा और समाज को स्वदेशी पर लंबन नहीं होना चाहिए ऐसा हमको समर्थ रहना पड़ेगा उसी प्रकार हमने अनुभव किया अब जो बाहर निकल कर नदियों को वगरे देख सके वो बताते हैं लेकिन हवा का तो हम सब लोग अनुभव कर रहे हैं कि परियावरण बहुत मात्रा में शुद्ध हो गया क्यों शुद्ध हो गया क्योंकि कुछ क्रियाकलाब बंद हुए जो परियावरण को दुशित करते थे अब फिर से अपना जीवन नियमित हम शुरू करेंगे तो कौन से ऐसे क्रियाकलाब कम से कम हम कर सकते हैं बिना उसके काम भी चल सकता है इसका विचार हमको करना पड़े और प्लासटिक से मुक्ती स्वच्छता का पालन कर जैविक तरीकों पर बलिकर गव पालन जैविक खेती आदिक के आधार पर जीवन चलाने का हमको अभ्यास अपना करना पड़ेगा अभी जो हमारा अभ्यास रासायनिक खेती आदिका है उसको बदलना पड़ेगा उसके लिए सारे समाज का बनाना पड़ेगा शासन की नीती वैसी बनेगी लेकिन जब तक समाज उस प्रकार चलता नहीं तब तक उसका परिणाम नहीं होता कुटुमबा में भी हमको और इस प्रकार के समसकार करने पड़ेंगे बहुत दिलों के बाद जो भागदोर चल रही थी वो बंद हो गई तो अपने घर में रहने का सतत रहने का आनुबह बहुत लोगों को बिला घर को भी अच्छा लगा और हमको भी अच्छा लगा इसके बहुत अच्छे परिणाम होते हैं समवाद बढ़ता है समझदार यह बढ़ती है सौमनस्य बढ़ता है और इसलिए कुटुम में इन सारे बोदों की चर्चा उसके आधार पर व्यवहार कैसा हो ऐसा समवाद चलना जैसा अपना कुटुम है वैसे समाज भी एक कुटुम है समाज के भी विचार करने वाले लोगों में समाज का नित्रुत्व करने वाले लोगों में इस प्रकार का चलना चर्चा का चलना संस्कार का नियमितता का प्रभा होना अपने जीवन पर व्यक्ति के तोर सामुई इसकी चिंता हमको करनी पड़ेगी नागरिक अनुशासन के पालन में हम सब को तत्पर होना पड़ेगा जहां जहां उस अनुशासन का पालन लोग कर रहे हैं वहां कोरोना का उपदलों कम है और जहां इस अनुशासन की आदत नहों होने के कारण गडबर हो रही वहां कोरोना की चपेट में अभी भी देश का कुछ भूबाग है और इसलिए उस अनुशासन का पालन करना भगिनी निवेदिता ने कहा है कि देशभक्ति का स्वतंत्र देश में रूप तो नागरिक अनुशासन का स्वयम होकर सारे नागरिक पालन करते इतने वो समझदार होते यही है लक्टर अंबिडकर साहब ने भी सम्विदान प्रदत करते समय जो भाशन सोसद में किये थे उसमें इस प्रकार की कानून व्यवस्था नियम आदिका पालन करने पर बहुत जोड दिया गय कि उसी प्रकार समाज में सद्भाव का वातावरण सवयोग का वातावरण शांती का वातावरण बरनाना पड़ेगा शासन तो संसकार मूलक शिक्षा नीती जल्दी लाएगा लाना पड़ेगा उनको क्योंकि सारे काम शासन की नीति प्रशासन का नीती को धान में रखकर स और समाज का आचरण से सहयोग इन तीनों बातों के एकत्र आने के बाद ही संबह होता है तो शासन जैसे अपने प्रशासन को समाजोन मुख करेगी राजनीतिक लोग अपनी राजनीतिको स्वार्थमूलक से हटा कर देशहीतमूलक बनाएंगे शिक्षा जैसा संस्कार देने वाली परिवर्तन अपने आप में करेगी वैसे हम सब लोगों का व्यवार भी वैसा होना पड़ेगा भविश्य के लिए भी यह संकट बहुत कुछ बता कर जा रहा है उसका विचार करके हमको अपने जीवन के नए मानक का विचार करते हुए उसको आचरण में लाना इस सदेश को इस संकट से निकाल कर सारे विश्व की मानवता का नेतुरत्व करने वाला देश बनाने के लिए आत्मविश्वास पूरुवक प्रयत्नों का परिश्रमों का साथत्य अपने करतुरत्व में रखकर फिर एक बार हमको सक्री होना पड़ेगा इस की आबच्चक है हमारी भूमी का विश्व में और अपने देश में हम सब की यही है कि इस संकट को आउसर बनाकर हम एक नए भारत का उत्थान इस सारे संकट को आउसर बनाकर उसमें से करें ऐसी हमारी भूमी का हो इसलिए जो मेरे विचार में आवश्चक बाते मुझे लगती थी वह मैंने के सामने रख दी है संग के सारे स्वयंसियों कैसा सोचते ही है और ऐसा करेंगे ही परंतु संपूर्न समाज में सभी को ऐसा होने की आवश्च सकता है इतनी एक बात को मैं आपके सामने रखता हूँ और अपना यह निवेदन पूर्ण करता हूं झाल झाल झाल